Hello friends, welcome to Geeta's tips. बदलते मौसम से होने वाला वायरल फीवर हो, सर्दी जुकाम खांसी हो या गले में खराश, इन सभी से बचने के लिए आज मैं बहुत ही उपयोगी रामबाण औषधि लेकर आई हूँ, जिसका यदि आप एक बार सेवन कर लेंगे तो आपको सर्दी जुकाम, खांसी बुखार या गले में खराश आदि होगा ही नहीं। तो वीडियो देखने से पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और हाँ, बेल आइकन दबाने के बाद ऑल बटन ज़रूर दबा दीजिए ताकि आपको मेरी हर नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले। तो सर्दी जुकाम बुखार से बचने के लिए जो रेमेडी हम बनाएंगे उसके लिए जो सबसे ज़रूरी औषधि है वो है तुलसी के पत्ते। तुलसी हम सभी के घरों में होती है। ज़्यादातर हिंदू परिवारों में तुलसी की पूजा की जाती है। इसे सुख समृद्धि और कल्याण के तौर पर जाना जाता है। यह एक जानी मानी औषधि है जिसका इस्तेमाल बहुत सारी बीमारियों में किया जाता है, किंतु सर्दी जुकाम बुखार में ये संजीवनी की तरह काम करती है। तो हमने ये काफ़ी सारी तुलसी की पत्तियां तोड़ ली हैं। हम पाँच लोगों के लिए औषधि बना रहे हैं, इसलिए पत्तियां थोड़ी ज़्यादा ही ली हैं। ये लगभग पचास साठ तुलसी की पत्तियां हैं। आजकल बहुत सुनने में आ रहा है कि कोरोना के बाद लोगों में हार्ट संबंधी प्रॉब्लम बहुत हो रही हैं, तो इसलिए हमने ये दो डंडी मीठी नीम लिया है। इसमें मौजूद एंटीऑक्सीडेंट कोलेस्ट्रॉल बढ़ने से रोकता है और हार्ट संबंधी जोखिम को दूर करता है। इसके अलावा इसमें काफ़ी मात्रा में आयरन पाया जाता है, जो कि शरीर में खून की कमी से होने वाले रोग एनीमिया से भी बचाता है और ये वज़न कम करने में भी काफ़ी कारगर होता है। अब दो पत्ती लेमन ग्रास लेते हैं। ये बैक्टीरियल इन्फेक्शन को दूर करता है और रक्त को शुद्ध करके डिटॉक्स करने में भी हेल्प करता है। इसके अलावा ये स्ट्रेस को भी दूर करता है। अब आप ये हमारा इलायची का पौधा देख रहे हैं। इलायची से फेफड़ों में रक्त संचार तेज गति से होता है। इससे सांस लेने की समस्या जैसे अस्थमा, तेज जुखाम और खांसी में राहत मिलती है। गर्म तासीर होने के कारण ये सर्दी जुखाम में बहुत ही फ़ायदेमंद औषधि है। तो हम इसकी एक पत्ती तोड़ लेते हैं। यदि आपको ये ना मिले तो आप चार पांच छोटी इलायची जो कि मसाले में यूज़ होती हैं वो ले सकते हैं। अब ये पुदीना, इससे तो आप सभी परिचित हैं। गर्मी में लू से बचने के लिए पुदीने का उपयोग किया जाता है। हैजा, उल्टी और पेट दर्द में भी पुदीना बहुत फ़ायदा करता है। तो कुछ पत्तियां हमने पुदीने की तोड़ ली हैं।
अब ये गिलोय की बेल देखिए, वात, पित्त, कफ और बुखार में गिलोय रामबाण की तरह काम करता है। तो हम दो पत्ते गिलोय के तोड़ लेते हैं। आप इसकी डंडी का यूज़ भी कर सकते हैं। यदि डंडी ले रहे हैं तो करीब छः से सात इंच की डंडी कूट कर ले लें। अब हमने ये सारी औषधियाँ इकट्ठा कर लीं। तो चलिए रेमेडी बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम इन सभी पत्तियों को अच्छी तरह से धो लेंगे। लेमन ग्रास और इलायची की पत्तियाँ काफ़ी बड़ी हैं तो इन्हें छोटा-छोटा काट लेते हैं। वैसे तो इन्हें सादे पानी से धोना काफ़ी होगा, पर इस समय कोरोना चल रहा है तो इसमें थोड़ा सा नमक डालकर इन्हें धो लेते हैं। कोरोना से बचने के लिए सब्जियों को कैसे धोएँ, इस पर एक वीडियो मेरे चैनल पर है, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से उसे आप देख सकते हैं। तो ये हमने सारी पत्तियों को अच्छे से धोकर एक भगोने में डाल लिया है। अब हम इसमें तीन ग्लास पानी डालेंगे। नाप से देखें तो ये 750 ml पानी है। हम ये पाँच लोगों के लिए तुलसी का काढ़ा बना रहे हैं, इसलिए हमने इतना पानी लिया है। अब हमने ये एक छोटा सा टुकड़ा अदरक लिया है और ये 10-12 दाने काली मिर्च। इन दोनों को अच्छे से कूट लेंगे। अदरक और काली मिर्च सर्दी जुकाम में बहुत फ़ायदा करती है। ये खांसी और गले की खराश में भी बहुत उपयोगी होती है। तो ये हमने इसे अच्छे से कूट लिया है। इसे इन्हीं पत्तियों में घोल देते हैं। अब इन पत्तियों का अर्क अच्छी तरह से पानी में घुल जाए, इसके लिए इसे एक घंटे के लिए ढककर रख देंगे। आप चाहें तो इसे ओवरनाइट भिगोकर भी रख सकते हैं। एक घंटे के बाद इसे बॉयल करेंगे। पानी उबलने लगा है। अब इसमें एक छोटा टुकड़ा गुड़ डाल देते हैं। सर्दी जुकाम में गुड़ भी बहुत फ़ायदा करता है। आप चाहें तो इसमें गुड़ की जगह मिश्री भी डाल सकते हैं या फिर थोड़ा ठंडा होने के बाद दो चम्मच शहद भी ऐड कर सकते हैं। तो ये अच्छी तरह से खौलने लगा है। इसे हम तब तक पकाएंगे जब तक कि ये तीन ग्लास पानी दो ग्लास ना रह जाए। दो ग्लास पानी लगभग पाँच कप के करीब हो जाएगा और हम ये पाँच लोगों के लिए ही काढ़ा बना रहे हैं। तो ये काढ़ा पककर लगभग दो ग्लास बचा है। गैस बंद कर देंगे और करीब दस मिनट के लिए इसे ढक कर रख देंगे। दस मिनट के बाद इसे छान लेते हैं। तो ये हमारा तुलसी का काढ़ा बनकर रेडी है। इसे आप तुलसी की चाय भी बोल सकते हैं। इसे डेली एक कप सुबह खाली पेट चाय की तरह पी लें और करीब आधे घंटे तक कुछ ना खाएं। यदि आप ऐसा करते हैं तो यकीन मानिए आप काफ़ी हद तक सर्दी जुकाम बुखार से बचे रहेंगे, जो कि आजकल कोरोना टाइम में बहुत ज़रूरी है। इसे आप बच्चों को भी दे सकते हैं। दो साल से दस साल तक के बच्चों के लिए इसकी मात्रा आधी कर दें, यानी कि आधा कप कर दें। ये काढ़ा एक हफ्ता लेने के बाद तीन चार दिन का गैप कर दें, फिर आप इसे दोबारा एक हफ्ते तक ले सकते हैं। यदि आप सुबह सुबह ग्रीन टी पीते हों तो आप इसे ग्रीन टी से रिप्लेस भी कर सकते हैं। तो वीडियो उपयोगी लगा हो तो इसे लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा ताकि वो भी इसका लाभ उठा सकें। फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ। खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए। Bye bye.